हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको 10 ऐसे फूड्स के बारे में बताने वाला हूँ जिसके रेगुलर इस्तेमाल से आप देखेंगे कि कुछ दिनों में ही आपका बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल कम होने लगेगा और जो अच्छा कोलेस्ट्रॉल है एचडीएल वो बढ़ने लगेगा। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। इसमें पहला फूड आइटम है ओट्स। ओट्स एक बहुत ही अच्छा ब्रेकफास्ट ऑप्शन है। ये आपको, ये आप दिन में कभी भी खा सकते हैं इसको। ये आपके बॉडी से बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में काफ़ी इफ़ेक्टिव है। अगर आप एक बॉल ओट मील खाते हैं तो उसमें से आपको एक से दो ग्राम सॉल्युबल फाइबर मिलता है। आप अपने ओट मील में कुछ फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, जैसे बनाना या स्ट्रॉबेरी। ओट्स खाने से आपको स्टोमक फुलनेस का भी एहसास देता है। और ओट्स में जो सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है स्टील कट ओट्स, तो इसको आप रेगुलरली खाइए। दूसरा ऑप्शन है होल ग्रेन्स। ओट्स की तरह होल ग्रेन्स में भी काफ़ी मात्रा में सॉल्युबल फाइबर्स होते हैं और ये फाइबर्स आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने में हेल्पफुल है। और ये फाइबर्स ब्लड क्लॉट को बनने से रोकता है, जिससे Heart Attack और स्ट्रोक जैसी बीमारियों को भी ये कम करता है। इसके अलावा फ्राई फाइबर्स आपके डाइजेशन को भी स्मूथ बनाता है और कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम को भी दूर करता है। तीसरा आइटम है गार्लिक। रॉ गार्लिक यानी कच्चे लहसुन में में एक सब्सटेंस होता है जिसको हम बोलते हैं एलिन। और ये एलिन जब एक्सपोज होता है एयर में तो ये एक सल्फ़र बेस्ड कंपाउंड बन जाता है एलिसिन। और ये एलिसिन की वजह से ये जो गार्लिक का एक डिस्टिंक्टिव स्मेल होता है वो उसकी वजह से आता है। और एलिसिन के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं, जैसे ये LDL कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है और आपके ब्लड प्रेशर को भी कम करता है। हाँ, लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि एलिसिन सिर्फ कच्चे यानी रॉ गार्लिक में होता है और जब उसको खाने में पका देते हैं तो ये एलिसिन डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो सुबह आप खाली पेट कच्चे लहसुन का एक या दो कली डेली खा सकते हैं। चौथा फूड आइटम एग प्लांट यानी बैगन। एग प्लांट ही बहुत ही लो कैलोरी वेजिटेबल है, जो कि बहुत ही अच्छा गुड सोर्स है सॉल्युबल फाइबर का, और ये फाइबर आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने में हेल्पफुल है। इसके अलावा एग प्लांट में क्लोरोजेनिक एसिड एक सब्सटेंस पाया जाता है, जो कि आपके LDL यानी बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और हार्ट डिजीज़ के रिस्क को भी कम करता है। क्लोरोजेनिक एसिड एक एंटीऑक्सीडेंट है जो कैंसर को भी प्रिवेंट करता है। फिफ्थ फूड आइटम है नट्स। नट्स जैसे कि आलमंड्स, वॉलनट्स, पीनट्स, ये आपके हार्ट के लिए काफ़ी हेल्दी हैं। यानी आप अगर दो आउंस नट्स डेली खाते हैं तो कुछ ही दिनों में आप पाएंगे कि आपका LDL लेवल कम हो गया। हाँ, लेकिन नट्स को बहुत ज़्यादा नहीं खाना क्योंकि ये आपके फ़ैट को भी बढ़ा सकता है और आपके वेट को भी बढ़ा सकता है। सिक्स्थ फूड आइटम है फैटी फ़िश। फ़िश यानी मछली को आप हफ्ते में दो से तीन बार खा सकते हैं और इसके रेगुलर इस्तेमाल से LDL लेवल कम हो सकता है, क्योंकि फ़िश में जो ऑयल होता है, फ़िश ऑयल, वो उसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड काफ़ी ज़्यादा होता है, जो कि आपके ब्लड में triglyceride लेवल को कम करता है और इस तरह ये आपके हार्ट डिजीज़ के, Heart Attack के रिस्क को भी कम करता है। Seventh item vegetable oil. Vegetable oil जैसे कैनोला, सनफ्लावर ऑयल या सैफफ्लावर ऑयल, को आप अपने रेगुलर कुकिंग में यूज़ कर सकते हैं। ये बॉडी ब्लड में LDL लेवल को कम करने में हेल्पफुल है। हाँ, लेकिन इसका यूसेज लिमिटेड रखें क्योंकि बहुत ज़्यादा लेने से आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ भी सकता है। एट्थ फूड आइटम है सोय। सोय फूड्स में जैसे सोयाबीन या उनसे जो फूड बनता है जैसे टोफू, सोया मिल्क, इन सबों के पास आपके कोलेस्ट्रॉल कम करने का भी प्रॉपर्टीज़ है। यानी 25 ग्राम सोया प्रोटीन के पर डे इस्तेमाल से ब्लड में LDL level 5 to 6 percent कम हो सकता है। नाइन्थ फूड आइटम है बीन्स। बीन्स में भी काफ़ी आइटम्स होते हैं जैसे kidney beans, lentils, black eyed peas. तो ये सारे बीन्स सॉल्यूबल फाइबर्स में रिच होते हैं। एक तो आपके डाइजेशन में हेल्प करते हैं, प्लस आपके स्टोमक को फुलनेस का फील देते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा फूड ऑप्शन है। अगर आप अपना वेट कम करना चाहते हैं, कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करना चाहते हैं, तो बहुत ही अच्छा फूड ऑप्शन है। इसको आप अपने डाइट में ज़रूर रखें। और टेंथ और लास्ट फूड आइटम है फ्रूट्स। फ्रूट्स तो बहुत ही अच्छा फूड ऑप्शन है, इसको आप अपने डेली डाइट में ज़रूर रखें। फ्रूट्स में जैसे apples, grapes, strawberry, citrus fruits, avocado and other fruits. ये सब फ्रूट्स पेक्टिन में रिच होते हैं जो एक टाइप का सॉल्यूबल फाइबर है और ये LDL को कम करता है। तो फ्रूट्स में कैलोरीज भी कम होती है। तो अगर आप अपना वेट कम करना चाहते हैं और हेल्दी रहना चाहते हैं, कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करना चाहते हैं, तो फ्रूट्स तो आप डेली खाएं। तो ये दस फूड आइटम मैंने आपको बताया जो कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। तो इसको आप अपने हिसाब से अपने डेली डाइट में यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आप, आपको वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा और आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।